मैं अनुराःट सिंग ठाकुर साभ ने जो उस दिन बात कही मैं उससे complete सहमत नहीं हूँ मैं अनुराःःःःः ठाकुर जी की तरव से माफिय मांगना चाहता हूँ इस सदर्ण अनुराःःःःः ठाकुर जी ने जो उनके उपर आरोप लगाया जाती तो जाती है यह ने ना कि जो मैं हूँ वो दिखता ने मैं जो दिखता हूँ वो मैं ने स्वे जातना पुछो साथू कि आज इस देश का प्रधान मंत्रिय पिछड़ा है चैवालावा है बैक वर्ड है और यहदि वो ओबिसी सुरच्छा की बात करता है और जिस दिंवो एक सबार ओवी सितरकार की बात करता है तो आप ओवी सी ओवी सी करते हो जब आप उच्छना चाहता हूं कि आप ये बताईए कि इस देश में कई एक ऐसे लोग कई एक ऐसे लोग हैं जिनको की धर्म में आस्था नहीं कई एक ऐसे लोग हैं जिनको जाती में आस्था नहीं वो आपना किस तरह से जाती गद जंगन ना करेंगे जिस पड़ राम सुवक सींग चरंप सींग जग जीवन राम मतल वियरी बाच्पई इस तरह के बड़े बड़े लोग रहे जिस जगह पर सवरण पवार जैसे लोग रहे वाई भी चौबान जैसे लोग रहे उस जगह की गरीमा का क्या हरास्मेंट कर रहे हैं इस बजट में नकारांत्मक पहलू दिखा करके आप जातिकत जन्हांगां की बात करते इसी बचल में जाता है यही टेक्स है इसी टेक्स के अधार पर जाता है पूरा का पूरा जो मैनिफेस्टो है उन्हां 112 से लेके उन्हें 190 तक पूरा assessment किया इसमें आपको आश्यरी होगा सभापती मोहदया कि पूरे के पूरे manifesto में 52 में, 57 में, 26 में, 69 में, 71 में, 87 में, 84 में, 89 में और 80 में में ये सभी manifesto में उन्होंने कहा कि हम OBC reservation के खिलाफ आप OBC की बात करते हो मद प्रदेश में आज तक, मद प्रदेश में आज तक Congress ने एक OBC को Chief on Sunday बनाया उत्तर प्रदेश में Congress ने आज तक OBC को Chief on Sunday बनाया बिहार में दरोगा राय जी को छोड़ कर किसी एक OBC Chief on Sunday बनाया और जब-जब OBC की बात आई यदि दरोगा राय ने reservation दिया तो उसको आपने अलग किया 77 में जब चरंज सिंग रिजर्वेशन देना चाहते थे आपने उसकी सरकार गिरा दी आपने 89 में बीपी सिंग की सरकार गिरा के चंद सेकर का आपने सरकार बना दिया और जब गुजराल साहब OBC जनगनना कराना चाहते थे तो आपने 97 में उसकी सरकार गिरा दी कॉंग्रेस का कोई मूँ नहीं है OBC के बारे में और प्रधान मंत्री जी ने जो एजेंडा सेट किया प्रधान मंत्री जी ने जो एजेंडा सेट किया क्रिश्न की तरह चारो तरफ आप बिलविला रहे हो और सारी ओपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टी कॉरब की तरह प्रधान मंत्री के जेंडे पर OBC चिला रही है और OBC का कोई कल्यान कोईधी होगा यदि आपने ताकत है यदि आपने ताकत है तो 2011 में OBC रिजर्वेशन जो कराया वो क्यों नहीं implemented हो पाया यदि आपने ताकत है तो करनाटक में आपकी सरकार है पिछले दो साल से सरकार है वहाँ सोचियो एकोनामिक रिजर्वेशन हो गया है उसको क्यों implement करवाया इसलिए नहीं करवाया कि इसलाम और Christianity दो ऐसे धर्म हैं जो जाती की बात नहीं करते हैं और उसमें 86 जाती Christian की और 56 जाती मुसलमान की उसको OBC वैक डर्वाजे से पीछे के डर्वाजे से आप मुसलमान और Christian को रिजर्वेशन देना चाहते हो OBC में इसलिए आपकी हैस्यत नहीं है और इसलिए आप जातीगत जन्रवना की बात करते हो यदी हिम्मत है कॉंग्रेस को राहूल गांधी को तो करनाटक में वो OBC डर्वेशन करके दिखाए तो मैं मानू कि इस हाउस में जो आप बात करते हो उस हाउस की बात करते हो